Dear students, welcome back on the lecture of transgenic plant. अभी तक हम लोगों ने Transgenic Plant के कुछ एस्पेक्ट्स को देख लिया है, जैसे ट्रांसजेनिक और जीएम क्रॉप दोनों के बीच का डिफरेंस, Transgenic Plants की ज़रूरत क्या है, Transgenic Plant को किन किन देशों ने जो है अपने देशों में अलाउ किया है, भारत में कितने Transgenic Plants अलाउड हैं। उसके अलावा जो है वो दो वेराइटीज़ देखी थी हम लोगों ने, इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स क्या हैं और हर्बिसाइड रेजिस्टेंट प्लांट क्या है। उसके आगे का आज हम लोगों को देखना है कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसके लिए जो है वो ट्रांसजेनिक बनाया जाता है। तो इंसेक्ट और हर्बिसाइड के बाद जो एक और चीज़ है that is called nutritional enrichment, या हम लोग किसी पौधे को के न्यूट्रिशन को हम लोग बढ़ा दें। देखिए, मैंने कल बताया था कि वर्ल्ड का पॉपुलेशन सात बिलियन है और लैंड हम लोगों का क्या है, लिमिटेड है। तो अगर मैं राइस उगाऊं तो भूख तो मिट सकती है, लेकिन भूख मिटने से हम लोगों का पेट भर जाएगा, लेकिन न्यूट्रिशन मिलेगा क्या? जो संतुलित आहार कहते हैं उसमें और भी न्यूट्रिशन की हम लोगों को ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कुछ विटामिन्स की ज़रूरत पड़ेगी, प्रोटीन मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, विटामिन्स, कुछ मिनरल्स, इस तरीके की चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो वैज्ञानिक क्या कर रहे हैं कि किसी प्लांट में, या समझिए कि ये अपना कॉर्न है और इस कॉर्न में ही किसी मिनरल को भी डाल दें, तो कॉर्न को खाने से जो फ़ायदा तो मिलता था वो तो मिलेगा ही, और अगर मैंने इसमें कुछ विटामिन पैदा करने वाला जीन डाल दिया तो अब ये विटामिन भी दे रहा है, तो कॉर्न को खाने से आपको विटामिन भी मिल गया और जो है मक्के को खाने से जो दूसरे फ़ायदे मिलते थे वो मिलते ही थे। तो एक ही चीज़ को खा के आपको कई चीज़ों के लाभ मिल जाते हैं और इससे हम लोगों का न्यूट्रिशन जो है वो क्या होगा, आसानी से मिल जाएगा। और जो होता है वो बहुत ज़्यादा अलग-अलग चीज़ें, अलग-अलग चीज़ें जो है वो पैदा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं बायो फोर्टी, ध्यान रखिएगा, फोर्टी बायो फोर्टिफिकेशन, ठीक, बायो फोर्टिफिकेशन ये क्या चीज़ होता है ये हम लोगों को ध्यान में रखना है। Bio fortification, what is bio fortification, ठीक, बायो फोर्टिफिकेशन क्या होता है? तो कौन और कौन में अगर हम लोगों ने विटामिन वाली भी कोई चीज़ डाल दी या अगर हम लोगों ने मिनरल्स डाला तब फोर्टिफिकेशन, विटामिन के केस में तो नहीं, तो उस चीज़ में इसकी आवश्यकता क्यों है? तो देखिए आज की तारीख में विटामिन ए और उसकी वजह से जो है तो क्या समस्या हो रही है, आँखों की प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। तो अभी बहुत सारी जो चीज़ मतलब पॉपुलेशन है तो thirteen point one five five के आसपास अकेले यूएस में वो इस चीज़ से समस्याग्रस्त है, खासकर बच्चे। तो उस चीज़ से लड़ने के लिए हम लोगों को इस तरीके की कोई फसल की ज़रूरत है, कोई चीज़ जो आसानी से अवेलेबल हो, राइस है, वीट है, ये यूएस जैसे देशों में कॉर्न वगैरह हैं जो सस्ते हैं, आसानी से अवेलेबल हैं, इनको खाएं और उसके साथ में उनको विटामिन ए वाली कोई चीज़ भी मिल जाए। अब तो विटामिन ए एक तो उसमें डाल दिया। दूसरा vitamin A high beta carotene oil seeds, तेल में डाल दीजिए, विटामिन ए तेल में मिलने लगा। इस तरीके से हम लोग अलग अलग चीज़ों में विटामिन ए वाली जो जीन है, जो बीटा कैरोटीन वाली जो है, उसको जो है वो डाल सकते हैं। गाजर में लगभग इतना होता है, pumpkin, tomato, melon, apricot, real palm oil, ये सब में जो है हम लोग डाल सकते हैं। अब देखिए इसको जो है इस तरीके से बनाया गया है। क्या क्या चीज़ के लिए? विटामिन ए के लिए। ये जो जो एडल्ट को जो है वो लगभग 750 मिलीग्राम एक दिन में विटामिन ए की ज़रूरत पड़ती है। और अगर आप ये वाला ऑयल खाएंगे, ये वाले तेल से अगर आपकी सब्जियां और ये सब बनाएंगे तो आपका वो रिक्वायर्ड जो डेली अमाउंट है वो जो है वो क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा। हाई कैरोटीनाइड कैनोला ऑयल। तो एक तो ये चीज़ हो गया कि हम लोग उस तरीके की कोई चीज़ बना लें। या फिर देखिए बीट, ये जो कैरेट है, ठीक, इसका नाम दिया गया है हम लोगों ने बीटा स्वीट कैरेट। ये एक तरीके का जेनेटिकली मॉडिफाइड कैरेट है। कलर जो है वो नॉर्मल रेड जो होता है उससे नहीं बल्कि मैरून पर्पल कलर का है। और ये इसलिए है क्योंकि ये एंथोसाइनिन रखता है और एंथोसाइनिन एक तरीके के क्या है, एंटीऑक्सीडेंट। तो आपको एजिंग से लड़ने में ये क्या कर सकता है, मदद कर सकता है। और ये एक पोटेंट कैंसर फाइटिंग एंटीऑक्सीडेंट है, यानी कैंसर से सुरक्षा करने में मदद कर सकता है। तो देखिए एक गाजर और उसमें हम लोगों ने ये एंथोसाइनिन डाल दिया जो कि किसी पत्ती वगैरह को खाने से मिल सकता था, और इससे जो है वो कैंसर के अगेंस्ट हम लोगों को कुछ फ़ायदा मिलने लगा। तो इस तरीके से कोई दूसरा, मतलब एक ही फसल है उसमें कोई दूसरी जो है वो क्वालिटी भी डाल दें ताकि किसी बीमारी से या कुछ न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है उन सब चीज़ों से लड़ने में हम लोगों की मदद होने लगे। ठीक है, ये beta sweet carrot. Golden rice भी उसी तरीके की चीज़ है, इसमें भी विटामिन ए से संबंधित जीन ही जो है वो डाला गया है, विटामिन ए। ठीक, विटामिन ए से संबंधित जीन ही डाला गया है। तो जो राइस होते हैं उसमें विटामिन ए जनरली नहीं पाया जाता है। और इनका जो एंडोस्पर्म होता है, राइस का जो एंडोस्पर्म होता है, ये ये वाला जेरेनाइल जेरेनाइल डाइफॉस्फेट इस तरीके का, जो कि विटामिन ए का प्रोजेनाइटर है, ये वाला जो है जीन रखता है, इनका जो एंडोस्पर्म है। तो अगर हम लोग के पास प्रोजेनाइटर है तो इसी को हम लोग किस में बदल दें, विटामिन ए में बदल दें। ठीक, तो इस काम को करने के लिए कुछ जीन्स लिए गए, इंपॉर्टेंट नहीं है कि नाम याद रखें, लेकिन ध्यान रखिए, अगर रख सकते हैं तो रखिए, नहीं तो ज़रूरी नहीं। और इन तीन जीन को राइस के एंडोस्पर्म में डाल दिया गया, क्लोन करके, जहाँ भी सही जगह पे डाल दिया गया। और अब इसको जब डालने लगे तो ये जीजीडीपी से जो है वो क्या बनने लग गया, विटामिन ए।
और लेकिन इसका प्रोडक्शन थोड़ा लो होता है और जो होता है वो राइस में जो अगर 300 ग्राम खाएंगे तो कुछ मात्रा में जो है आपको विटामिन ए भी मिल जाता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, गोल्डन राइस क्या है, विटामिन ए के लिए है और कहाँ से, जीजीटीपी को विटामिन ए से तीन जीन्स को जो है वो लेके आए हैं अलग अलग ऑर्गेनिज्म से, ठीक। तो ये है अपना गोल्डन राइस, ठीक है, इसको अपने अपन ध्यान रखें। ये वाला, ये जीजीपी, ये पहला जीन, ये दूसरा जीन फाइटोइन और ये लाइकोपीन, और अंतिम में क्या बन गया हम लोगों का, बीटा कैरोटीन। जी किससे बना, जीजीपीए। ये कहाँ पे मौजूद था जीजीपीए, ऑलरेडी राइस के एंडोस्पर्म में। ये है अपने तीन जीन, ठीक है। ये अपना साइकिल है। तो ये साइकिल अपने को याद रखने का है कि गोल्डन राइस उसका न्यूट्रिशन रिच बनाने के लिए कौन सा साइकिल, कौन से प्रोटीन को कहाँ से कैसे जो है वो मॉडिफाई किया गया है। अगर ये एंजाइम्स याद रख सकते हैं तो रखिए, बहुत अच्छी बात है। आ, लेकिन अगर याद ना आए तो आप लिख दीजिए enzyme one, enzyme two, enzyme three, तीन एंजाइम्स को जो है वो काम में लिया गया है, ठीक। इसमें से जो एंजाइम है <clears throat> तो ये तो हो गया विटामिन ए। उसी तरीके से आयरन डिफिशियंसी आप देखते हैं बच्चियों में खासकर, इसीलिए सरकारें आजकल आयरन की टेबलेट भी दी जा रही है। तो हम लोग अगर आयरन डिफिशियंसी से लड़ने के लिए भी राइस में अगर आयरन डाल दें किसी जीन की सहायता से, तो उससे जो है वो हम लोग लड़ा जा सकते हैं, जो न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम है उससे भी लड़ा जा सकता है। तो ऐसा करने के लिए राइस में पहला तो एक जीन ऐसा डालना पड़ेगा जिससे उसमें आयरन का क्वांटिटी जो है वो बढ़ जाए, यानी पहले जितना फेरस था उससे ज़्यादा मात्रा में अब फेरस या आयरन जो है वो मिलने लगे। और दूसरा ऐसा चीज़ डालें ताकि उसका एब्जॉर्प्शन बढ़ जाए, ठीक। पहले तो उसकी क्वांटिटी बढ़ जाए और दूसरी एब्जॉर्प्शन बढ़ जाए, तो दोनों चीज़ें अपने को चाहिए। यानी हम लोगों को फाइटेट को कम करना है, ऐसी चीज़ जो कि एब्जॉर्प्शन को कम करते हैं, फाइटेट इनसॉल्यूबल टाइप की चीज़ें तो उसको, और सिस्टीन को हम लोगों को बढ़ाना है। तो this is ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, आयरन डिफिशियंसी। तो एक हम लोग बना रहे थे विटामिन ए के लिए राइस बनाए, ठीक। दूसरा राइस हम लोगों ने बनाया किसके लिए, आयरन के लिए। अब सपोज कीजिए एक ही राइस की वैरायटी और उसमें हम लोग बीटा कैरोटीन वाला भी डाल दें और आयरन रिच भी, तो that would be called what, double transgenic rice, double transgenic rice. और ये आयरन की भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया और विटामिन ए की प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर दिया है, ठीक है। बीटा कैरोटीन और बीटा कैरोटीन जो है ऐसे भी आयरन के अपटेक को बढ़ाने में मदद करता है। और इसे अब दुनिया भर के फार्मर्स को दीजिए और अपने आप ही फूड सिक्योरिटी के साथ साथ में जो न्यूट्रिशन की जो समस्या थी उससे भी लड़ने में क्या होने लगेगी, मदद होने लगेगी।
ये तो है राइस और उस राइस के से जो है वो कुछ डिफिशियंसी से लड़ने की बात। उसी तरीके से आप लोग जो है वो टीवी पे अब ऐड देखते होंगे जिसमें सफोला दिल से लड़ने में मदद कर रहा है, उस तरीके का तेल या चिकनाई रहित तेल, इस तरीके का कुछ कुछ। तो वो एक्चुअल में होता क्या है, तो हमारे शरीर में कुछ सैचुरेटेड, मतलब अगर जो ऑयल लेंगे तो उसमें कुछ सैचुरेटेड फैटी एसिड होंगे और कुछ अनसैचुरेटेड फैटी एसिड होंगे। तो अगर मान लीजिए अनसैचुरेटेड जो फैटी एसिड होते हैं, खासकर ये मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, ये हमारे शरीर के लिए, या कोलेस्ट्रॉल टाइप के फैटी एसिड, ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। और अगर इसको मैं रिप्लेस कर दूं किससे, सैचुरेटेड फैट से, तो सैचुरेटेड फैट की हम लोगों के शरीर को ज़रूरत होती है सामान्य कार्यों के लिए। तो इस चीज़ से अगर हम लोग रिप्लेस कर दें जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से, तो हम लोगों को जो कार्डियोवास्कुलर डिसीज़ और कैंसर होने की संभावना है वो क्या हो जाएगी, कम। तो ऑयल प्रोड्यूसिंग प्लांट, इसको जो है हम लोगों ने क्या किया है, ऑयल प्रोड्यूसिंग प्लांट इसको हम लोगों ने मॉडिफाई किया है ताकि उसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा बढ़ जाए और दूसरे कोलेस्ट्रॉल या ट्रांस फैटी एसिड, खासकर मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, उनकी मात्रा क्या हो जाए, कम हो जाए। तो और ये चीज़ आप ध्यान रखें, डिज़ाइनर ऑयल, इसमें क्या किया गया है, अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड फैटी एसिड की मात्रा को। इसके अलावा और भी चीज़ें जैसे इन्फेंट्स के कुछ फार्मूला आप लोग देखते हैं, छोटे बच्चों को देने के लिए कुछ फार्मूला आते हैं, इंट्रावेनस फीडिंग, एथलेटिक सप्लीमेंट, ये सारी चीज़ें जो है वो अभी कोशिश की जा रही हैं, ठीक है। और एक, एक जो काम की बात है, ये आप याद रखें ना रखें कि दुनिया भर में तेल में क्या समस्या है। जो हम लोगों का जी एम मस्टर्ड मैंने बताया भारत का, ये एक तरीके का हर्बिसाइड रेसिस्टेंट वेराइटी है, ठीक है, हर्बिसाइड रेसिस्टेंट जीन रखता है, ठीक। जीएम फ्लावर्स, जीएम फ्लावर्स, तो फ्लावर्स की अपनी एक लाइफ साइकिल होती है। कुछ दिनों के बाद में क्या होते हैं, फ्लावर मुरझा जाते हैं। एक तो जीएम ऐसा हो सकता है कि फ्लावर्स को अलग-अलग कलर के फ्लावर, पहले उस तरीके के नेचुरली उस कलर के फ्लावर आते ही नहीं थे और आज जो है वो अलग-अलग कलर के फ्लावर बना लिए, कुछ जो है पिगमेंट वाले जीन को क्लोन करके। उसके अलावा एक चीज़ होती है, देखिए आप इस वाले डायग्राम में अगर आप देखें तो इस डायग्राम को ज़रा ध्यान से देखिए, ये फ्लावर शुरुआती अवस्था में कुछ दिन हुए, यहाँ तक कुछ दिन हुए, यहाँ पे पौधों में हम लोगों को पता है इथाइलिन बनता है, ठीक, शुरू शुरू में रहा ये पौधा अपना जो भी मैच्योर फेज था वहाँ आया, जब मैच्योर फेज हो गया तो सडनली पौधे में इथाइलिन की कंसंट्रेशन क्या हो गई, बढ़ गई। और जब इथाइलिन की कंसंट्रेशन बढ़ जाती है तो ये सेनेसेंस या फिर अपना वापस से मुरझाना चालू कर देते हैं। तो इनकी लाइफ को बढ़ाने के लिए हम लोगों को जो ये इथाइलिन का जो पीक आया या इथाइलिन की कंसंट्रेशन को, इसके जो पीक है इसको जो है लो रखना है। जैसे अभी कोरोना के जो इस पीक को जो है हम लोगों को लो रखना है, ऐसे पीक नहीं देना है, ठीक है।
तो उस तरीके से इसको लो रखना है। इथाइलिन के कंसंट्रेशन को हम लोगों को लो करना है। तो अगर इथाइलिन के कंसंट्रेशन को हम लोग लो करेंगे तो ये जो फ्लावर हैं, ये फ्लावर ज़्यादा दिनों तक फ्रेश और उसी तरीके से खिले हुए रहेंगे। ठीक है, ये सेनेसेंस, फ्लावर सेनेसेंस को हम लोगों को रेगुलेट करना है। और वो कैसे करते हैं, ए सी सी सिंथेज, ये वाले जीन की सहायता से। ठीक, ये वाले उसमें जो है देखिए, ये कोई प्रोडक्ट होगा, ये कोई प्रोडक्ट होगा, और फिर ए सी सी सिंथेज और फिर ए सी सी ऑक्सीडेज। ये एंजाइम और ये एंजाइम क्या बनाने में मदद कर रहे हैं, इथाइलिन। अगर मैं कोई ऐसा तरीका नि-, निकाल लूँ जिससे कि ए सी सी सिंथेज की एक्टिविटी या फिर ए सी सी ऑक्सीडेज इसकी एक्टिविटी, दोनों में से किसी की एक्टिविटी को मैं जो है पूरा पूरा जो है वो ख़त्म कर दूँ, तो इथाइलिन बनेगा ही नहीं। बस यही तरीका अपनाया जाता है। ए सी सी सिंथेज या ए सी सी ऑक्सीडेज, इनकी जो है वो एक्टिविटी को हम ख़त्म कर दें तो इथाइलिन नहीं बनेंगे। यही तरीका अपने को अपनाना है। और जो तरीका अपनाते हैं वो तरीका है एंटीसेंस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं। अब ये एंटीसेंस टेक्नोलॉजी क्या होता है, ये बस इतना समझिए कि अगर ए सी सी सिंथेज बनाने का कोई एम आर एन ए बनता होगा, उसी एम आर एन ए से वो एंजाइम का प्रोटीन बनता होगा। तो अगर मैं इस एम आर एन ए के कॉम्प्लीमेंट्री एक दूसरा आर एन ए बना दूं तो ये एम आर एन ए से जाके बाइंड कर जाएगा, और जैसे ये डबल स्ट्रैंड बनेगा तो इसका डिग्रेडेशन एक नेचुरल प्रक्रिया से हो जाएगा एम I R N A के थ्रू। ये चीज़ आप जो है वो पढ़ लें कि एंटीसेंस टेक्नोलॉजी क्या होता है। तो एंटीसेंस टेक्नोलॉजी से हम ए सी सी सिंथेज की एक्टिविटी या एक तरीके से क्या बनाया हम लोगों ने, जी एम। ध्यान रखिए यहाँ पे कोई बाहर से, तो मैं जैसे कह रहा था कि बाहर से कोई जीन ला के क्लोन नहीं किया है, यहाँ पे क्या किया, जो ए सी सी सिंथेज नेचुरली जो फ्लावर में बनता था उसी की एक्टिविटी को क्या कर दिया, कम कर दिया, या उसकी उस जीन, उस एंजाइम को जो है बनने से ही रोक दिया। तो अब देखिए आठवें दिन भी इथाइलिन के क्या है, ये फ्रेश ही चल रहा है। नौवें दिन भी जो है वो क्या चल रहा है, फ्रेश ही चल रहा है, और उसको जो है वो कुछ हुआ नहीं है। तो ये चीज़ें अपने को ध्यान में रखनी है। ठीक, तो लाइफ को हम लोगों ने क्या कर लिया, बढ़ा लिया। रेफ्रिजरेशन की जो है वो उतनी ज़रूरत हुई नहीं, क्यों? क्योंकि ए सी सी सिंथेज नहीं है, इथाइलिन नहीं बन रहा है, तो काम चल जा रहा है। ठीक, ये स्लाइड्स की उतनी आवश्यकता है नहीं क्योंकि ये मैं किसी और पर्पज़ के लिए बनाया था, तो इसलिए ये अभी एज it is रखा हुआ है, पर ये ठीक है। अगली चीज़ है, देखिए फल आप देखते होंगे मार्केट में आते हैं और फल को, अ, जो है वो, अ, वेंडर्स जो है बेचते हैं। तो अगर हम लोग इनकी सेल्फ लाइफ को बढ़ा लें, यानी फल को पकने से थोड़ा सा, अ, लेट करा दें, तो ज़्यादा वक्त तक जो है वो स्टोर करने की और ये सब की जो है हम लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे भी वही इथाइलिन, क्योंकि इथाइलिन जो है वो फलों को पकने में भी मदद करता है, क्योंकि सेनेसेंस का कोई भी सिग्नलिंग उसमें इथाइलिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये अगेन यहाँ पे एंटीसेंस टेक्नोलॉजी और ए सी सी ऑक्सीडेज या ए सी सी सिंथेज, उसमें से किसी एक को रोकना है।
टोमेटो का एक वैरायटी आता है जिसको हम लोग बोलते हैं टोमेटो एंटी सॉफ्टनिंग जीन, यानी पिलपिला टाइप का जो टमाटर हो जाता है वो पिलपिला टमाटर हम लोगों को नहीं चाहिए। तो उसमें एक होता है जीन फ्लेवर सेवर जीन, ये सेल वॉल को रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। Flavour saver tomato cell wall को रिजिडिटी प्रोवाइड करता है, जिससे वो पिलपिला नहीं हो पाता, ये इस तरीके से सॉफ्टन नहीं हो पाता, ऐसा ही रहता है, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से किससे बना है, एंटीसेंस, किसके लिए, पॉलीगैलेक्टोरिनेज एंजाइम के लिए, पॉलीगैलेक्टोरिनेज एंजाइम के लिए। ये टेक्नोलॉजी हर एक में ध्यान रखने की ज़रूरत है कि इसमें कोई जीन नहीं लेके आया है कि आपको फ्लेवर सेवर से फिर पता लग रहा है कि फ्लेवर बढ़ाने के लिए कोई जीन लेके आया, वैसा कुछ नहीं है, ठीक है। कल्टीवार और उससे जो है वो उसका फ्लेवर बना रहा, वैसे ही ठस जो है वो बना रहा। इसके अलावा आप एक वर्ड सुनते होंगे ड्रग, तो हम लोगों का ये जो है वो कोई क्रॉप है और इसी में कोई दवाई वाला, ठीक, दवाई उसको जो है मैं डाल दिया, दवाई हम लोग को जैसे ही खाना खाए तो हम लोगों को दवाई भी मिल गया। ये कंसेप्ट भी अभी काम में चल रहा है, ठीक है। ये द-, दवाई डाल दें उतना आ, मतलब देखते हैं। नेक्स्ट चीज़ है वैक्सीन, ठीक, वैक्सीन कि हम लोग वैक्सीन क्या होते हैं बेसिकली, कोई छोटा मॉलिक्यूल, ठीक, वैक्सीन, अभी कोरोना वैक्सीन बनाने के पहुँचे तो कोई छोटा मॉलिक्यूल प्रोटीन या कोई जो है इनएक्टिवेट पार्टिकल, इसको अगर आप बॉडी के अंदर डालें तो इनके लिए कोई एंटीबॉडी बन जाए या कोई सेल जो है वो इसका, और फिर ये मेमोरी सेल अपने सेल के अंदर में रह जाती हैं, जाकि फर्दर जब हमारा जो है इन्फेक्शन होगा तो वो मेमोरी सेल तुरंत, इतना जो रिस्पॉन्स टाइम लगा वो रिस्पॉन्स टाइम ना हो, मेमोरी सेल तुरंत या तो एंटीबॉडी बना दे या सेल मीडिएटेड एक्टिविटी को इंड्यूस करके तुरंत ही वो रिस्पॉन्स चालू करवा दे। तो पोटैटो में इस तरीके के काम किए गए, ठीक, पोटैटो इसमें जो है इस तरीके के काम किए गए, जहाँ पे ई कोलाई का ये एंट्रोटॉक्सिन जो है वो डाला गया और फिर उसको पोटैटो को दिया गया। जब हुआ तो उसमें वैक्सीनेशन की जो मतलब वैक्सीनेशन का जो गुण था पोटैटो से, क्योंकि टॉक्सिन मिला है, टॉक्सिन के खिलाफ एंटीबॉडी बन गई, तो वैक्सीनेशन के क्या हो गया गुण, और इसका कोई जो है वो एडवर्स इफेक्ट नहीं होता है। इसी प्रकार के टॉक्सिन्स या कोई दूसरी चीज़ों को आजकल बनाना में या टमाटर में या जो है कॉर्न वीट एटसेट्रा में जो है वो देने की कोशिश हो रही है। तो ये एक तरीके का क्या हो गया, एडिबल वैक्सीन, मतलब खा भी रहे हैं और उस खाने के साथ हम लोगों को क्या मिल जा रहा है एक तरीके का वैक्सीन, क्योंकि उसमें हम लोगों ने कुछ ऐसा टॉक्सिन डाला हुआ है जिसके खिलाफ हमारे शरीर में अब एंटीबॉडी बनाने की ज़रूरत प्लांट बढ़ रही है। तो eating the plant would confirm the immunity against disease, ठीक, पौधे खाएंगे और पौधे से ही हम लोगों को इम्यूनिटी मिलेगी। हेपेटाइटिस बी के लिए अभी तक ये चीज़ करने की कोशिश हो रही है, ठीक, ये हेपेटाइटिस बी वायरस के लिए।
इसके लिए बना कैसे रहे इसको जो है वो एडिबल प्लांट्स या वेडिबल वैक्सीन को। पहले तो जीन लिया, उसको जो है वो क्लोन कर दिया और उसके बाद में फिर ये लीफ में जो है वो टॉक्सिन बनने लगा। लीफ में या जो भी उस हिस्से में हम लोग खाते हैं, ट्यूबर या जिस भी हिस्से को हम लोग उस पौधे का खाते हैं उसमें। और उसके बाद जब उसको खाएंगे तो इसके साथ में उस वाले चीज़ का क्या जाएगा, टॉक्सिन आपके शरीर में जाएगा। और जब उस पर्टिकुलर जीन, ये पैथोजन का जो टॉक्सिन या कोई प्रोटीन जिसके अगेंस्ट में आपको जो है वो इम्यूनिटी चाहिए, वो चीज़ आपके शरीर में गई तो इम्यूनिटी बननी चालू होगी। और उस इम्यूनिटी डेवलप होने के कारण जो है वो अगली बार जब ये पैथोजन आपको इन्फेक्ट करेगा तो आप उससे जो है वो सुरक्षित रहेंगे। ये चीज़ें किसके किसके लिए की गई? Hepatitis B virus tobacco, rota virus potato, Norwalk peas, ये सारा एग्रोबैक्टर मीडिएटेड जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन है। एच आई वी ये वो ऐसे ऐसे जो है वो अलग अलग उसके लिए अलग अलग फलों में ये चीज़ जो है वो ट्राई की जा रही है। अगर आप चाहें तो क्यों की जा रही है, क्योंकि डिसीज़, आप देखिए 1.25 मिलियन जो है वो सिर्फ यूएसए में जो है वो हेपेटाइटिस बी से, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और उससे जो है लीवर, लीवर हम लोगों का एक मास्टर ऑर्गन है जिससे बहुत सारी जो है वो एक्टिविटी जो है तो नियंत्रित होती थी, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम इस तरीके की चीज़ें कर पाएँ। ठीक है, तो ये हेपेटाइटिस, इसके डीएनए इसको निकालें, क्लोन करें और जो है वो डालें। ठीक है, और ये जो एंटीजन है वो अकेला सफिशिएंट नहीं है, तो इस तरीके की चीज़ हम लोगों को करने की ज़रूरत पड़ेगी। हालांकि ये चीज़ अपने काम की अभी फ़िलहाल नहीं है। उसी तरीके से हेपेटाइटिस वैक्सीन जो हेपेटाइटिस बी वैक्सीन बनाना में भी जो है वो ट्राई किया जा रहा है। बस ध्यान रखिए, हेपेटाइटिस बी वैक्सीन बनाना में कॉमन क्या है, उसके जो टॉक्सिन के जीन को हम लोग निकालेंगे, क्लोन करेंगे, फसल में डालेंगे और फसल को उगाएंगे, फसल को खाएंगे तो साथ में जिस जीन को डाला है उसका प्रोडक्ट भी जाएगा और उस प्रोडक्ट के लिए कोई चीज़ बनेगी। सिमिलरली नॉर नॉरवॉक वायरस के लिए, ठीक, ये ह्यूमन तक भी आ गया। आप इस नोट्स को अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएगी। न सिर्फ इस तरीके के जो हैं वो कम्युनिकेटिव डिसीज़, बल्कि इन चीज़ों के लिए भी, बाल झड़ने के लिए, किसी को नींद नहीं आती उसके लिए, किसी को हर चीज़ में छोटी छोटी बातों में समस्या होती है उसके लिए, सर दर्द हेडेक के लिए, वीकनेस ये सब के लिए, वीकनेस और ये सब के लिए तो खासकर आप कोई भी एंटीऑक्सीडेंट वाली चीज़ खाते हैं तो वो भी काम आ जाएगा। किसी को जो है वो भूख नहीं लगता, weight loss, joint pain, wrist, ये सब चीज़ों के लिए हम लोग कुछ ना कुछ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हर एक बीमारी के लिए आप इस तरीके का जीन माइनिंग से कोई जीन ढूंढिए, क्लोन कीजिए और पौधे में डालिए और देखिए कि उसका जो है वो क्या इफेक्ट होता है। और लास्ट टॉपिक है वायरस रेजिस्टेंट। ये वायरस और जो हम लोगों ने हेपेटाइटिस, दोनों में डिफरेंस ये है कि जो हेपेटाइटिस पढ़ा वो वैक्सीन के हिसाब से, क्योंकि वो मनुष्य को, हम लोगों को इन्फेक्ट करता है और हम लोग उसको खाएंगे तो हेपेटाइटिस से सुरक्षित रहेंगे। अभी जो वायरस रेजिस्टेंट है that is for plant, कि कोई प्लांट है इसको ये जो है अपना प्लांट, ठीक, प्लांट, और इस प्लांट में जो है वो ये प्लांट, और इस प्लांट में जो है वो वायरस का क्या होता होगा, इन्फेक्शन होता होगा। तो इस इन्फेक्शन से बचने के लिए, तो वायरस से इन्फेक्शन से बचने के लिए उसे संबंधित किसी जीन को जो है हम लोग आ, कर दें, क्या प्रोड्यूस कर दें, जैसे coat protein gene that is over produce. और अगर हम लोग वो कर दें तो वायरस का जो रिप्रोडक्शन है वो क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो ये एक तरीके की स्ट्रेटजी हो सकती है, ठीक है। तो इसके साथ में ये Transgenic Plants और GM क्रॉप दोनों एक ही टॉपिक हैं। ये वाला टॉपिक जो है वो ख़त्म होता है, पर ध्यान रखिए आपको जो है वो मैंने ट्रांसफॉर्मेशन स्ट्रेटजी नहीं बताई है क्योंकि वो कोई और ले रहे हैं, तो वो चीज़ अपने को जानने की है। और बेसिक क्लोनिंग की स्ट्रेटजी भी आपको समझने की है यहाँ तक आने से पहले। Thank you. और किसी को कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं।